तो जय हिंद मेरे प्यारे साथ ही हो, कैसे हुआ आप सबी लोग, I hope कि आप सबी लोग बहुत अच्छे होंगे दोस्तो भारती डाक विभाग यानि कि इंडिया पोस्ट आफिस GDS की अगर मैं बात करूँगा तो जो GDS Schedule 1 2024 के नाम से नई भरती आने वाली है, तकरीबन 40,000 पद पर, जिसमें कि ABPM, BPM और डाक सेवक के पद जो है, वो शामिल रहेंगे इस वेकेंसी का इंतजार लाखों बच्चे ऐसे हैं दोस्तों, जो की काफी बेसबरी के साथ कर रहे हैं बार-बार सवाल पूछते रहते हैं कि सर नई भरती कब आएगी, और देखिए कुछ सोसल मीडिया इंफिलेंसर ऐसे भी हैं, जो की ये कह रहे हैं कि GDS की नई भरती में अब रिटेन इक्जाम होगा, यानि की लिखित परिक्षा होगा, और आप से कंप्यूटर का सर्टिफिकेट भी लिया जाएगा, क्या ये बात सत्य है, वो भी मैं आपको आज के सीडियो में बताऊंगा, ठीक है ना दोस्तों देखें, मेरे चैनल पे काफी सारे विवर्स ऐसे हैं, जो की GDS के बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं, उनको कुछ भी नहीं पता है, इसलिए आज के सीडियो में आपको बेफिक से सुरुवाग से पूरी जानकारी दूँगा, और सारा A to Z जानकारी मैं आपको आज की सीडियो में बताने वाला हूँ, ठीक है ना, बशर्ते वीडियो को आप लोग बिल्कुल अन्त तक वाच कीजिएगा, और चैनल पे अगर आप सभी लोग पहली बार या फिर नय होना, तो प्लीज याँ चैनल को जरू सब्सक्राइब कीजिएगा, इसी प्रकार के आपके मोर अपडेट के लिए, देखिए चैनल को जरू सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक और एक सब्सक्राइब ना, अंदर से बहुत ज्यादा मोटिवेट करता है, आगे वीडियो बनाने के लिए, तो दोस्तों आईए, बिना समय गवाए, वीडि पर ये भरती आएगी, जिसमें की ABPM यानि की असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट माश्टर, BPM यानि की ब्रांच पोस्ट माश्टर और डाक सेवक के पद जो है वो शामिल होंगे, देखिए BPM के अगर मैं बात करूँगा तो तकरीबन 10,000 ABPM में 20,000 और डाक सेवक में तकरीब अब मैं गवर्मेंट से एक बात पूछना चाहता हूँ, अब काफी सारे लोग मुझे सरकार विरोधी वोलेंगे, मोधी विरोधी वोलेंगे, वो अलग की बात है, लेकिन ये जायज बात है, छीके ना, जो मैं कहने जा रहा हूँ, कि DSSSB में अभी हाल में ही भरती आई है जिसमें की ड्राइवर के पद शामिल है, कलर के पद शामिल है, सफाई करमचारी के पद शामिल है, उसके अलावा यूपी मेट्रो में अलग अलग प्रकार के पद पे भरती आई है, क्या इन सभी भरतियों के लिए आचारी संगिता लागू नहीं है, और GDS के अगर मैं बा यह केवल GDS करमचारी को लॉली पॉप दिया गया है, मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि लोग सभा चुनाओ जो है, बिल्कुल सर पे है, देखिए अगर उनको कुछ देना यह ना, तो GDS में भारती डाग विभाग में नई भरती निकालनी चाहिए, और सरकार क्यों नार यह ने, तो यह भरती जो है आपको जनवरी के माह में ही देखने को मिल जाता, इतना ज्यादा वेट नहीं करना पड़ता, मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ, आगे भी मैं आपको बताऊंगा कि क्या पूरा प्रोसीजर रहने वाला है, ठीक ना, देखे, एज के अगर मैं ब कर सकता हूं कि नहीं, दोस्तों जब notification जारी किया जाएगा ना, तो वहाँ पर बताया जाएगा कि जो age की गणना है, वो कब से किया जाएगा, उस age की गणना फिले करके आपके date of birth के बीच में, वो 18 साल age होना चाहिए, तभी जा करके आप apply कर पाऊगा, अगर उसमें 2-4 मह यहां पर फार्म को भर सकते हैं, तो कुलमला के कहने वाली बात है कि परियाप्त मात्रा में इसमें आपको age दिया जाता है, किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत नहीं होती है, और qualification भी बहुत जादा नहीं मांगा जाता है, अगर आपने दसवी की परिक्षा पाफ कर रखी हो, आल इंडिया के male और female candidate जो है, इस भरते में apply कर फकते हैं, यानि कि आप पूरे भारत देश में से किसी भी राजी से आते हो ना, तो आप apply कर सकते हो, बशर्ते आपने दसवी की परिक्षा जो है, पाफ कर रखी हो, और इसमें किसी प्रकार का return exam भी नहीं होता है, merit based election होता ह ठीक ना, वो मैं अभी आपको chain प्रक्रिया में आगे बताऊंगा, ठीक है, देखे basic requirement की अगर मैं बात करूँगा, तो यहाँ पर कुछ basic requirement है, जो कि आपको fulfill करना पड़ेगा, तभी जा करके आप इसमें apply कर सकते हो, जैसे कि जहां से भी division या circle से आप form को fill कर रहे हो, वहां का local language आपको आना चाहिए, जैसे अगर आप गुजिरात से apply कर रहे हो, तो आपको गुजिराती आनी चाहिए, महराष्ट से apply कर रहे हो, तो आपको मराथी आनी चाहिए, उसी प्रकार से अगर आप उत्तर प्रदेश से apply कर रहे हो, तो आपको हिंदी आनी चाहिए, है ना, तो यहाँ पर जो है division या फिर circle wise जो है local language की जानकारी आपको pass होनी चाहिए उसके अलावा cycling यानि कि cycle चलाने का ग्यान होना चाहिए क्योंकि जो BPM होते हैं डाक सेवक होते हैं उनका पता है क्या होता है उनका काम जो होता है वो घर घर जा करके चिठी को बाटने का काम रहता ह है ठीक है ना चिठी वित्रित करने का काम रहता है इस जैसे यहाँ पर cycling का जो है requirement मांगा जाता है उसके अलावा computer का basic knowledge होना चाहिए अब यह computer का basic knowledge है यह कहां पर यूज होता है यह यूज होता है BPM यह यानि कि branch post master के पद पर computer का knowledge होना अनिवार है तब जाकर के आप BPM के पत्पे कार्यत हो सकते हैं आप काफी सारे social media influencer ऐसे भी हैं जो कि यह कह रहे हैं कि अगली बार से computer का certificate भी लगेगा दोस्तों मैं आपको अभी से बता दे रहा हूं कि देखिए अभी तक जितनी बार भी भरतियां आई यह ना उसमें एक बार भी computer certificate का जिक्र नहीं किया गया है लेकिन हो सकता है कि आने वाली भरती में जब इसका नया notification आएगा तो उसमें computer का certificate मांगा जाए ठीक ना इसलिए अभी आपके पास यहां पर समय है लगभग दो से तीन महिने का समय है तो अभी से आपको क्या करना है कि जितने भी documents है ना आपको तयार करवा लेने हैं पास होना चाहिए certificate होना चाहिए उसके लावा cast certificate होना चाहिए अगर आप general candidate से है तो आपका cast certificate नहीं लगेगा उसके लावा अगर आप OBC, EWS, SCHC category के अंतर गताते हो तो आपका cast certificate लगेगा उसके लावा domicile certificate यानि कि जहां के आप permanent निवासी हो वो certificate की जरूरत है जो ph handicap है उनके लिए एक बनता है week long certificate तो आप लोग जो है week long certificate बनवा लिजेगा वे लोग जो की ph handicap है केवल उनके लिए मैं बता रहा हूँ ठीक है ना उसके अलावा दोस्तों आपके पास date of birth certificate होना चाहिए character certificate होना चाहिए आधार card, pen card वगरा होने चाहिए बस इतने सारे documents होने चाह सब कुछ right होना चाहिए किसी प्रकार का mismatch नहीं होना चाहिए otherwise होगा क्या कि document verification में हो सकता है कि आपको result कर दिया जाए ठीक है ना तो इस चीज़ को आप लोग ज़रूर match कर लीजिएगा ठीक है तो यह चीज़ मैंने आपको बता दिया है देखिए अगर यह भरती जब आत apply कर सकता है और मैं आपको बता रहा हूँ पिछले दो साल के अगर मैं बात करूँगा ना तो लगभग देड़ से दो लाख पदो पर भरती आई हुई है इस डाक विभाग में जिसमें की काफी सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि बीना परिक्षा के उन्होंने नौकरी प्राप् कब से सुरू होगा तो दोस्तों देखें इसके बारे में कोई आपको सटीक जानकारी जो है अभी नहीं दे सकता और कोई भी अगर आपको ये बोल रहा है कि इस तारिक से ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो जाएगा तो ये फरासर बिल्कुल भी फेक है जूटा है ये जानक में दो बार निकाली जाएगी पहली जो वेकेंसी आएगी वो जनवरी महिने में और जो दूसरी वेकेंसी आएगी वो करीब जुलाई महिने में आएगी लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ क्योंकि दिसंबर महिने में बहुत तगड़े तरीके से धरना प्रदर्शन स्ट्राइक हुआ था जिसकी वज़े से सरकार जो है गौर्मेंट जो है वह पूरी तरीके से नाखुश है दो लाग सतर हजार जीडियस करमचारी से यह मैं आपको हकीकत बता रहा हूं और यही वज़ाए कि वेकेंसी जो है अभी तक नहीं निकाली गई है तो सबसे बड़ा स बता रहा हूं क्योंकि देखिए इस वक्त चुनाओ का महौल चल रहा है ठीक ना जो सरकारे हैं वह 12-24-36 रूल लागू कर दी है और दो लाग सतर हजार जीडियस करमचारी को केवल लॉलिपॉप पकड़ा दिया और कुछ भी नहीं है केवल जो बच्चों का जुन-जुना पर भरती आ जाती है ना तो तकरीबन 40 लाग से ज्यादा फारम जो है इस भारती डाग विभाग की भरती में गिरिंगी मैं हकीकत आपको बता रहा हूं देरोजगारी की स्थिटी यह है अपने भारत देश में लेकिन उसके बावजूद भी सरकार जो है वह भरतियां नहीं निकाल रही है और मैं आपको बता दे रहा हूं सीधे तोर पे नो वेकेंसी तो नो वोट मैं इतना ही जानता हो और मैं ऐसा ही करूंगा आप कुछ करो वह आपकी मर्जी है लेकिन दोस्तों अगर भारती डाग विभाग में भरती नहीं आएगी तो मैं नोटा दवा करके च चैन प्रक्रिया के बारे में तो दोस्तों इस भरती में प्राया होता क्या है कि कि किसी प्रकार का कोई भी रिटेन एक्जाम नहीं होता है लेकिन काफी सारे सोसल मीडिया इंफिलेंसर ये कह रहे हैं कि GDS की आने वाली नहीं भरती में अब एक्जाम होगा दोस्तों मैं डाग सेवक की जो पद पर भरती आती है BPM, ABPM और डाग सेवक के पद पर ये fourth class यानि कि चतुर्थ स्रेणी के पद की भरती है और चतुर्थ स्रेणी पद की भरती में किसी प्रकार का कोई exam में ही लिया जाता है अब ये मत सोच लीजगा कि ये railway group D नहीं है ठीक है ना काफी सा इस जैसे जो है इसमें किसी प्रकार का written exam नहीं होगा आने वाली नई भरती में भी तो इस चीज़ से आप लोग बिल्कुल बेसिक्र रहिए कि कोई exam होगा बिल्कुल भी यहाँ पर exam नहीं होगा सीधी भरती होगी merit based selection होगा यानि कि दस्वी के percentage के आधार पर आपका selection होग 70% यानि कि 70% से ज्यादा अंक है आपके high school में तो आप लोग जरूर से जरूर apply किजेगा जब भी यह भरती आती है तो जानते इसमें क्या होता है क्योंकि कुछ-कुछ state ऐसे होते हैं जहां से cut-off काफी कम जाता है बच्चों का selection 60% में 50% में 70% में भी होता है जैसे कि असम ह हो गया उडिसा हो गया महराष्ट हो गया है ना गुजरात हो गया इन सभी में जो है cut-off काफी कम जाता है और दोस्तों कुछ गिने चुने ऐसे circle भी है वहां से भी cut-off कम जाता है जब यह भरती आएगी ना उसके बारे में मैं basic details आपको वीडियो बना करके आपको जानकारी दूँगा ठीक है ना उसके बाद दोस्तों shortlisted candidate का document verification यानि की दस्तावेज सत्यापन किया जाएगा और अंत में आपका medical होता इसके बाद joining दे दी जाती है ठीक है ना तो इसमें किसी प्रकार का written exam नहीं होता है chain प्रक्रिया जो हो बिल्कुल simple है ठीक है अब मैं आपको बता 1000 रुपए दिया जाता है और जो डिये है ना अब उसे बढ़ा करके 50% कर दिया गया है और देखिए यह जो 50% डिये का जो official notification है वो आज तक आपको किसी ने नहीं दिखाया होगा मैं आपको यहाँ पर दिखा देना चाहता हूं यह देखें यहाँ पर मैंने screenshot लगा दिया इ के officially notification में भी निकल करके आ चुका है तो आप लोग चले जाएए अगर मेरे टेली ग्राम चैनल पर टेली ग्राम चैनल का link मैंने वीडियो के description में already डाल रखा है वहाँ पर इस notification को आप अच्छे से पढ़खते हो ठीक है आईए अब आगे बढ़ते हैं BPM का मैंने आपको salary ब दिया जाता है चीक है ना अब मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों कि 10 वी में कितने percentage आपका होना चाहिए हलाकि यह चीज़ मैंने आपको बता दिया है कि अगर आपके 70% से उपर marks है ना तो आप लोग जरूर से जरूर एप्लाई कीज़ेगा जब भी ये भरती अब सवाल ये निकल करके आता है कि सर ये सारी चीज़े तो ठीक है लेकिन भरती कब आएगी दोस्तों मैं आपको बता रहा हूं कि जो भरती है ना इसके बारे में आपको कोई भी सटीक जानकारी नहीं दे पाएगा कि इस दिन भरती ये आएगी लेकिन एक अनुमानित मैं आपको बता रहा हूं कि जो भरती आपको देखने को मिलेगा ना ये देखने को मिलेगा आपको लोग सभा चुनाओं के बाद में हलाकि देखा जाए तो भरती जो है इस वक्त आज आनी चाहिए थी क्योंकि ड्री ट्रिपल एसबी में भरती आ रही है उसके अलावा उत्तर आपको देखने को मिल जाती तो दोस्तों यही फारा सब कुछ जानकारी देना था बाकी वीडियो आपको कैसा लगा आई होप कि वीडियो आपको इंफार्मेटिव लगा हो और देखे इस भरती के रिगार्डिंग में आपका कोई भी सवाल हो कुछ भी अगर कोई भी मन मे डाउट हो ना तो आप लोग कमेंट सक्षन में कमेंट कर सकते हैं और उसका रिपलाई देने का भी पूरा-पूरा कोशिस करूँगा बाकी फिर मिलूँगा किसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद